एमरोन का 8802 एका इन्वाटर है जैसे कि आप देख सकते हैं यहां पर यह एमरोन लिखा हुआ फ्रेंट्स यह आप इन्वाटर है जो कि बहुत साइनदार इन्वाटर है जैसे प्यूर साइन वेव है फ्रेंट्स अगर आपका डैक स्टॉप टीवी चल रहा है और उसी वक्त अगर light off हो जाती ही, फ्रेंट्स तो इतना super fast यह current को पहुंचा दी फ्रेंट्स कि थोड़ा से blink भी नहीं होने देती है, इसलिए लोग इसको चुनते हैं, pure sine wave को फ्रेंट्स यह एमरान का pure sine wave inverter है, जो कि आपके लिए बहतरी हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं, यह एमरान का power button ह अगर inverter चालू करना है, तो यह power button को दबा के आप इसको on कर सकते हैं, तो कि हमारा inverter पहले से on है, तो देख सकते हैं, यहाँ पर मेंस जल रहा है, दूसरे साइड अगर देखे हैं, तो यहाँ पर charging है, फ्रेंट्स हमारी बैट्रिक पूरी तरिक इस charging हो चुकी है, इसलिए यह यहाँ पर जो charging का indicator है, वो blink नहीं हो रहा है, और अगर बात करें, थाइड नमबर में वो UPS on का दिया है, अगर light off हो जाती है, तो फ्रेंट्स यहाँ पर UPS on का indicator जलने लगेगा, और चौथे नमबर में low battery दिया है, low battery में फ्रेंट्स ऐसा है कि अगर battery उतर गई है, और battery चा जादा अगर हम load देंगे, तो यहाँ पर inverter जो है, overload का indicator जलने लगेगा, फ्रेंट्स, जैसे कि आप देख सकते हैं, यह एमरान का inverter है, फ्रेंट्स यहाँ पर बागे कुछ मुख्य बातें दी हुई है, आपको मैं बताऊंगा, फ्रेंट्स यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ आप देख सकते हैं, पर input range, फ्रेंट्स मतलब यह जो inverter है, inverter का input range है, इसमें यहाँ पर vote दिया है, AC current, यहाँ पर AC दिया है, एक AC current और एक DC current होता है, तो voltage V, तो voltage इसमें AC current जो input का दिया है, 110 से 2500 तक का दिया है, फ्रेंट्स, अगर हम AC current की जो voltage की बात करें, तो 110 से 2500 की बीच में रहता है, फ्रेंट्स, अगर उसी current की बात करें, तो यह ampere में अगर इसको हम चेक करते हैं, फ्रेंट्स, तो इसकी maximum जो है 4.8 है, मतलब 4.8 ampere से यह input लेती है, फ्रेंट्स, फ्रेक्वेंसी 50 प्लस है, और उसी प्रकार से हम अगर output की बात करें, फ्रेंट्स जैसे की 800VA का inverter भी दिया है, और 880VA का inverter दिया है, फ्रेंट्स, तो हमारे पास में 880VA का inverter है, तो हम 880VA की बारे बताएंगे, फ्रेंट्स, जैसे की आप देख सकते हैं, पर output range की बात करें, फ्रेंट्स, अगर power off हो गया है, और अगर यह output देता है inverter, तो 200W से 200W तक का, यह output देता है, जैसे की आप देख सके 200W से 200W तक का, वाट अलग होता है, फ्रेंट्स, और वोल्ट अलग होता है, जैसे की आप देख सकते हैं, पर वी लिका है, तो मतलब यह वोल्ट को दर्शाता है, फ्रेंट्स, तो यह 880VA का inverter है, और अगर यहीं पर अगर हम वाट की बात करें, तो य इनवर्टर की खाजिया थे, फ्रेंट्स, बहुत यह सुपर फास्ट तेजगती से यह केरेंट को पहुचाने का काम करती है, अगर हमारा डेक्स्टॉप भी डेक्स्टॉप अन है, और किसी वज़िस पावर आफ हो गया है, फ्रेंट्स, यह डेक्स्टॉप को आफ नहीं हो होने देदा, फ्रेंट्स, ब्लिंक भी नहीं मारने देता है, यह इनवर्टर है, एमरोन का, इसको पर पीछे तरप से दिखा दीता हूँ, फ्रेंट्स, यह MCB है, जैसा कि आप देख सकते ही, MCB, चुकि अभी हमारा इनवर्टर ओन है, तो MCB अभी ओन है, फ्रेंट्स, किसी वज़े से ओवर हो गया, करेंटर में फोल्ट आ गया, या ओवर्लोड हो गया, तो MCB फ्रेंट्स, होता ही अपने आप नीचे गिर जाती है, इसमें बंदन्द करने की ज़रूत नहीं रहती, इसमें आटोमेटिक सिस्टम रहता है, यही खासियत होती है, एमरोन इनवर्टर की फ्रेंट्स, और दूसरे साइड अगर हम देखें, तो यहां पर चार्जिंग का लिखा हुआ है, जैसे कि 12 Ampere Quick Charge फ्रेंट्स, इस यह उपर भी होता है, नीचे भी होता है, हमको अगर सुपर फास्ट बैटरे को चार्ज करना है, जल्दी से चार्ज करना है बैटरे को फ और दूसरा दिया है narrow voltage और white voltage, मतलब कितना voltage हमको लेना है, उसे हिसाब से यहां पर इसको हम set कर सकते है, यहां पर इन्वाटर का फैन दिया हुआ है, जो कि इन्वाटर अगर गर्म होता है तो इसको ठंड़ करना का काम करता है, बाकी तो आपको पता है उतले हमकों इहां प यह आपके लिए बहुत अच्छा है अगर आपके पास में डैक स्टॉप है तो आप इसको पर्चेस कर सकते हैं अगर आपको यह वीडियो पशंद आता है तो लाइक शेर एंड स्क्राइब कीजिए धन्यवाद